नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Focus Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो जितने भी स्टूडेंट्स एनटीपीसी का फॉर्म फिलअप किए हैं और जो अभी करेंगे, जो वेट कर रहे हैं कि कौन सा जोन में ज़्यादा फॉर्म गिर गया है तो मैं देख करके फॉर्म फिलअप करूंगा, या आपको पता भी होना चाहिए कि अभी आप में से कई स्टूडेंट इसलिए भी वेट कर रहे हैं कि आप वैकेंसी इंक्रीज का नोटिफिकेशन इंतजार कर रहे हैं कि किस जोन में कितना और इंक्रीज होगा। तो देखिए, एक चीज़ तो पहले क्लियर कट रखिए कि आप में से हर एक स्टूडेंट को ये फॉर्म फिलअप करना चाहिए, क्योंकि क्वालिफिकेशन एक तो ट्वेल्थ लेवल है आपका और एक आपका सिंपल ग्रेजुएशन अगर आप हैं तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब देखिए, एनटीपीसी की अगर बात कर ले, चाहे सीबीटी वन की बात कर ले या फिर सीबीटी टू की बात कर ले, तो यहाँ आप देखेंगे मैथ्स के सेक्शन में आपको टोटल प्री में तीस क्वेश्चन और मेंस में पैंतीस question. Same as it is reasoning में भी आपको प्री में तीस और मेंस में पैंतीस क्वेश्चन का खेल है। अब क्या यहाँ पर सिलेबस काफ़ी चेंज है प्री और मेंस का? तो बिल्कुल नहीं भाई। देखिए, चीज़ों को समझिएगा फुल एनालिसिस और फुल एक्सपीरियंस के साथ, क्योंकि हमने दो हज़ार उन्नीस का एलपी टेक्नीशियन पेपर रेलवे के बहुत अच्छे से क्वालिफाई कराया किया भी, और कई स्टूडेंट ने हमारे साथ मिल करके क्वालिफाई किया भी है। आप चैनल पे विजिट करके देख भी सकते हैं। लेकिन चीज़ों को समझिए यहाँ पे कि पिछले बार क्या चेंज हुआ था मैथ्स और रीजनिंग में, बहुत बड़ा एक ड्रास्टिक चेंज देखने को मिला था। हालांकि सीबीटी वन में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं, लेकिन सीबीटी टू जो मेंस का पेपर हुआ, यहाँ पर क्वेश्चन का जो स्टैंडर्ड था अच्छा किया गया। देखिए, क्वेश्चन के स्टैंडर्ड को कैसे अच्छा करा गया ये मैं आपको बतला रहा हूँ। मैं हर एक चीज़ इस वीडियो में बतलाऊंगा। और मैथ्स और रीजनिंग जहाँ पे आपको प्री में साठ क्वेश्चन है और मेंस में आपको पैंतीस पैंतीस यानी कि सत्तर क्वेश्चन पूछे जाने, ठीक है ना। तो ये टोटल सत्तर क्वेश्चन मैथ्स का और रीजनिंग को मिला करके आप कैसे तैयार करेंगे, तो फुल एनालिसिस के साथ मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ, ठीक है। देखिए भाई, अब यहाँ पे सबसे पहले तो आपका मैथ्स का क्लास लक्ष्मण सर ला रहे हैं और मैथ्स के साथ साथ रीजनिंग का भी क्लास। लेकिन एक चीज यहाँ पे मैं आपको पहले बतला दूं कि जो यहाँ पर क्या सीबीटी टू में चेंज किया गया था क्वेश्चन को, तो एक तो क्वेश्चन को क्या किया गया, लेंदी बनाया गया था, ठीक है, ताकि आपको थोड़ा लंबा लगे क्वेश्चन पढ़ने में भी, और दूसरा कैलकुलेशन अच्छा कर दिया गया था क्वेश्चन में। जैसे कि अगर मैं आपको 25% बोलूँ तो आप इसे एज it is one by four लिख दे रहे हैं यहाँ पे, लेकिन इसी को 75% आपको थ्री बाई फोर लिखने में थोड़ा सा कष्ट होगा, या फिर कहा जाए 33 सही वन बाई थ्री परसेंट यहाँ लिख दिया जा रहा था। तो ये कैलकुलेशन का यहाँ पे थोड़ा सा खेल इंट्रोड्यूस किया गया था एसएससी के पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो अब देखिए, ये जब पैटर्न आ चुका है तो ये पैटर्न में बदलाव नहीं मिलेगा, सेम एज it is मिलेगा और भी अच्छा पैटर्न देखने को मिल सकता है। रीजनिंग में क्या मिला, सीटिंग अरेंजमेंट परेशान किया, पजल परेशान किया, साथ के साथ जो आपके स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि ए के लेफ्ट में बी जा रहे हैं हम दो, तो उसके मतलब कि कौन सा सिंबल को हम अरेंज करेंगे, यानी कि जो अल्फाबेटिकल जो लेटर पे क्वेश्चन बनते थे बैंकिंग के पैटर्न में, देखिए बहुत ज्यादा बैंकिंग के पैटर्न को नहीं शिफ्ट किया गया था, लेकिन हल्का टच किया गया था जो स्टूडेंट को परेशान किया था, ठीक है। तो ये है, आप में से अब जो भी स्टूडेंट पढ़ना चाहते हैं, देखिए अब ये क्लासेस फ्री भी हो सकती है, लेकिन फ्री नहीं रखने का पीछे बहुत मिनिमम फी में ये आपकी चीज़ें चलेगी। अब ये फ्री हो जाने से क्या होता है, इसकी कोई वैल्यू नहीं रहती भाई। हमने देखा कंटेंट बहुत शानदार हम लोग देते हैं, इसके बाद भी। इसीलिए देखिए पहले तो आप देखिए अभी बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब पे फ्री भी रहेगी, जैसे कि अभी आपको सर ने स्टार्ट किया है मैथ्स में एरिया का हर एक एक चीज़ एकदम सिस्टमेटिक वे में। पहले तो एरिया का मेंसुरेशन पार्ट, यानी कि इसमें आपको हर एक चीज समझ गया ना, हर एक चीज पहले आपको क्या किया गया सर ने एक घंटे के लेक्चर में पूरा कंसेप्ट दे दिया हर एक फिगर के बारे में, चाहे वो आपका स्क्वायर हो, चाहे रेक्टेंगुलर हो, चाहे ट्राइंगल हो, जो भी चीजें हैं उसका एरिया कैसे निकलेगा, उसकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज है, उसके साइड्स का, उसके डायगोनल का क्या-क्या रिलेशन, वो हर चीज सर ने पहले एक लेक्चर में बतलाया है। अब पहले पूरा थ्योरी आप इसमें कवर करेंगे और पूरा का पूरा क्वेश्चन आपका पूछा गया क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन आपके रेलवे ने पूछे हैं, एनटीपीसी का ही नहीं केवल, इसके अलावा अगर ग्रुप डी का भी क्वेश्चन अगर वहां से आया है, जेई में आया हुआ है, एलपी टेक्नीशियन 2018 से लेकर के 22 तक जितने भी रेलवे ने पेपर करवाए हैं वो सारे क्वेश्चन आपको टॉपिक वाइज टॉपिक कराया जाएगा, ठीक है। अब ये आपको पहला आपको ये वीडियो आपको कहाँ मिलेगा, तो देखिए ये वीडियो अपलोड कर दी गई है, जो लोग नहीं देख पा रहे हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और नहीं तो आप कमेंट सेक्शन में जाइए, आपको कमेंट सेक्शन में लिंक दे दिया गया, ठीक है ना। आप क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में जाइए, वहां पर वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। इसके अलावा भाई आपको Telegram group को ज्वाइन कर लेना है, Telegram group का भी आपको लिंक दे दिया गया कमेंट सेक्शन में, तो वहां से आप Telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जितने भी क्वेश्चन आपके 2018 से बने हैं 2022 तक, वो सारे क्वेश्चन, और गारंटी है अगर इसको अच्छे से ईमानदारी पूर्वक अगर आप फॉलो कर लिए मैथ्स में और रीजनिंग में, तो एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा भाई, ठीक है ना। तो ये अपडेट है एनटीपीसी के लिए, रेलवे के जितने भी स्टूडेंट्स हैं। और ये वीडियो जो मैथ्स का आएगा, रीजनिंग का आएगा, gk gs स्पेशली रेलवे के लिए, तो आपको न्यू चैनल बनाया गया, तो वो चैनल भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। और नहीं तो आप Telegram group में होंगे भी तो आप वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वहां पे शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। बहुत सारी कंटेंट वहां पे मिलेगी। और इसके कोर्स के रिगार्डिंग मैं आपको स्पेशली एक वीडियो बनाऊंगा, कैसे चीज़ों को हम लोग तैयार करेंगे और किस प्रकार आप इसके अच्छे लेवल पे चीज़ों को तैयार कर सकते हैं, मतलब एक सीट कंफर्म करने के लिए।
ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे अच्छा कंपटीशन भी है, सीटों की संख्या भी कम है और पेपर का लेवल भी अच्छा होता है। बाकी जॉब तो बहुत अच्छी है ही भाई, ठीक है ना। तो भाई ये अपडेट है, मैथ्स का पहला सेशन हो चुका है, तो जरूर से जा करके देखिएगा, वीडियो आपको कमेंट सेक्शन में दे दिया गया, ठीक है। और चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिएगा, न्यू चैनल है, आप सपोर्ट करिएगा। बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको खास करके रेलवे के रिगार्डिंग, एसएससी के रिगार्डिंग और बिहार स्टेट के भी जितने एग्जामिनेशन होंगे उसको भी कवर किया जाएगा। और अपना ये चैनल डेडिकेटेड झारखंड को लेकर के चलेगा, ठीक है मेरे भाई। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जीके जीएस को कैसे आप लोग तैयार करेंगे, मैथ्स और रीजनिंग को और कैसे चीज़ों को सिस्टमेटिक वे में कर पाएंगे, यहाँ तो सर बताएंगे, बाकी मैं भी आपको गाइड करते ही रहूंगा। चलिए, और एक और इंपॉर्टेंट अपडेट भाई कि जो भी इसके कोर्स में आप लोग इनरोलमेंट लेना चाहते हैं तो कल का इंतजार करिए, बहुत डिटेल में बतलाऊंगा चीज़ों को कैसे कवर किया जाएगा, कैसे कवर करना है आपको, तभी आप यहाँ पर कोर्स में इनरोलमेंट लीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, तब तक।